अन्रोध किया है कि इस परकार जब संपत्ति और संपदा का नुकसान होता है ऐसे स्थिति में किंदर सरकार से हमने अन्रोध किया कि हमें इसकी सहता रास्टे आपदा गोशित किया जाया और इस परकार कि हमें उसमें सहता में कोई कभी ना रहे किस परकार, आप डुचेंदर सबसेर ऐसे किस परकार की वेल्प मिल लप हो जो भी हुई इस समय तो जो भी हम अद मदद कर रहा है उप सब की सब बरकार की सब सायता लेने के लिए तियर है क्योंकि हम अपने मुझे खुशिस बात की कि जो जानी नुकसान थोड़ा बहुत हुआ है अगर यह समय रहते संभालाना जाता तो बहुत अधिक जानों का यूमन लॉस हो जाता लेकिन सरकार की मुश्तेदी और प्रशाशन की मुश्तेदी से हमें जो कुछ नुकसान हुआ ह है उसके लिए भी हम दूख फरकट करते हैं लेकिन बहुत कम जिस इस आफ़ता में जिस परकार संपत्ती को नुकसान हुआ संपता को नुकसान हुआ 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 है यह हमारी मुस्तेदी ही थी हमारा दायत तब भी था कि हमने लोगों को पहले चेताबनी इस मामने में दे जो फसे हुए वहां थे उनको सुबा साथ बजे तकरिव उनटिस लोगों को निकाला जो हमारा कसोन में लोग फसे थे उनको बाहर निकाला तो हमारा जो रेस्क्यू अपरेशन है वो अब खतम हो चुका है फसे हुए लोगों को हमने निकाला है कुछ लोगों की जाने के ही पर चेताबनी के बाद भी कुछ लोगों ने इस बात की प्रबाद ने की, वो अपनी जान गवाद चुके हैं, तकरीवन 16-17 के करीव डेथ अभी तक रेपोर्टिट हुई है, और जितनी बड़ी तबाही होनी थी, वो तरी बड़ी तबाही, human loss की या जानों जाने की थी, उस हैं, पती में पूल तूट रहे हैं, कुलू मनाली में पूल तूट रहे हैं, लार जी हमारा पावर प्रोजेक्ट है, पूरा पानी में डूब चुका है, पिछले कल से मनाली कुलू में लाइट नहीं है, बेजल जो यूजनाएं हैं, पीने की पानी की यूजनाएं हैं, वो सब हमारे नदी किसे उठकर पानी आता था वो सब बंद पड़ी है निश्चित और मैंने जाना था आज कुलू जाना था लेकिन कुलू मंडी से कुलू वाला जो रोड है वो बिलकुर बंद है डीसी कुलू ने हमें कहा कि आप टेलीफॉन और इसके माध्यम से जुड़े रह मैं भी इस रेस्क्यू उपरेशन में खुद का हाल चार पूछ रहा था और जिन शेत्रों में जाना जाहिए वहां सारे रास्ते अफरूद है लेकिन जैसे ही रास्ते खुलेंगे तो मैं या और जैसे ही मौसम कुलेगा या हैलिकॉप्टर के माध्यम से या मैं सड़क के मा है हर इस बार परपा है ऐसा पचास साल में पहले कहत नहीं परपा था